विवाह जीवन का एक महत्वपूर्ण निर्णय होता है। विवाह निर्णय हमें अपने साथी के साथ जीवन भर रहने का मौका देता है और इसी संदर्भ में kundli milan होता है। वैदिक ज्योतिष के हिसाब से अष्टकूट मिलान का अंक अगर संतोषजनक नहीं है तो विवाह उपयुक्त नहीं माना जाता है। इसी संदर्भ में आज का वीडियो है। तो स्वागत है आप सभी का चैनल Astrologer में, और आज हम जानने वाले हैं kundli milan के सत्य के बारे में। हम जानेंगे किन किन बातों का ध्यान रखना पड़ता है kundli milan के दौरान, कैसे ही किन बातों को ध्यान में रखते हुए हम कुंडली ना मिलते हुए भी विवाह की ओर अग्रसर हो सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। एक बहुत बड़ा कड़वा सच ये भी है कि ज्योतिष का पूरा ज्ञान ना होने के कारण भी बहुत सारे रिश्ते, या यूं बोलें कि बहुत सारे अच्छे रिश्ते हमसे छूट चुके हैं। कई प्रेमी एक दूसरे से दूर हो चुके हैं सिर्फ इसलिए कि गुण मिलान नहीं हो पाया, और इसके लिए हमने सिर्फ सॉफ्टवेयर्स का यूज़ किया। ये एक दुर्भाग्य की बात है कि आज के दौर में हम सिर्फ सॉफ्टवेयर में मिलान करके ही जीवन का एक महत्वपूर्ण निर्णय ले लेते हैं, जो कि काफ़ी घातक सिद्ध हो सकता है। ध्यान रखने योग्य बातें ये हैं कि ज्योतिष के ऐसे बहुत से रहस्य हैं जो साधारणतः मालूम नहीं होते। सिर्फ अनुभवी ज्योतिषी इस संबंध में आपको सही मार्गदर्शन दे सकते हैं। kundli milan में संतोषजनक अंक न मिलने पर भी विवाह हो सकता है, परंतु ग्रहों की स्थिति को बारीकी से देखा जाता है, फिर यह निर्णय लिया जाता है। हर समस्या का कुछ ना कुछ समाधान होता है। धैर्य और विश्वास के साथ बढ़ने पर रास्ते खुलते जाते हैं। दोषों का परिहार भी संभव है, परंतु सही मार्गदर्शन में क्रियाएं करना आवश्यक हो जाता है। हम लोगों को अक्सर ये कहते सुनते हैं कि लड़की बड़ी अच्छी थी पर गुण ना मिलने के कारण रिश्ता छोड़ना पड़ा। इसी प्रकार लड़की वाले भी बोलते नजर आते हैं कि लड़का बहुत अच्छा था पर कुंडली नहीं मिली। इस संबंध में मेरी राय यह है कि किसी भी रिश्ते को ऐसे ही नहीं छोड़ देना चाहिए, किसी के दिल को यूं ही ना दुखाना चाहिए। अधूरे ज्ञान का सहारा लेके हम अपनी इच्छाओं को गलत दिशा की ओर ना मोड़ें, यह आवश्यक है। कई बार जिंदगी सिर्फ एक ही अच्छा मौका देती है।
आइए जानते हैं kundli milan के सत्य को विवाह से पहले। ऐसे बहुत से जोड़े हैं जिनके गुण मिलने के अंक पूरे नहीं थे, परंतु आज वो एक अच्छा जीवन साथ में जी रहे हैं। ऐसे बहुत से जोड़े हैं जिनके गुण मिलान तो बहुत अच्छे थे, परंतु उनका रिश्ता तलाक तक पहुंच गया। तो सिर्फ गुण मिलान ही काफ़ी नहीं होता है, लड़के और लड़की का अलग से कुंडली का विस्तार पूर्वक अध्ययन भी जरूरी होता है, जिसमें बहुत कुछ पता चलता है कि जीवन में आगे क्या-क्या हो सकता है और उसका समाधान क्या हो सकता है। अच्छे रिश्तों को सिर्फ गुण मिलान न होने पर नहीं छोड़ देना चाहिए। अपने प्रेम को सिर्फ अंकों के आधार पर नहीं तोलना चाहिए। किसी के दिल को दुखाना नहीं चाहिए। हमारे संतों और विद्वानों ने प्राचीन समय में खोज करके बहुत कुछ पता लगाया था, जिसमें समस्याओं का समाधान भी आता है। अपने इष्ट पर भरोसा रखकर प्रार्थना करें और सही सलाह लेकर ही जीवन में आगे बढ़ें। इस प्रकार हम मनपसंद साथी के साथ अपना जीवन यापन सुखपूर्वक कर सकते हैं। आइए अब जानते हैं kundli milan के दौरान किन बातों का विशेष ध्यान रखा जाता है। अष्टकूट मिलान करना अच्छा होता है विवाह से पहले, परंतु सिर्फ इसके आधार पर निर्णय न लें। शुक्र जो कि व्यक्तिगत जीवन का कारक है, उसकी स्थिति जरूर देखना चाहिए। लड़की और लड़के के सुख स्थान, संतान स्थान, कर्म स्थान का भी विशेष अध्ययन कर लेना चाहिए। मांगलिक होने पर भी मंगल की शक्ति की जांच कर लेनी चाहिए। कई बार मांगलिक होने पर भी मंगल का बुरा असर नहीं पड़ता, क्योंकि मंगल बलहीन होता है। संतान भाव की स्थिति और संबंधित ग्रहों का अध्ययन भी अलग से कर लेना चाहिए। विवाह स्थान और संबंधित ग्रहों का अध्ययन भी कर लेना चाहिए। kundli milan में मौजूद अच्छे योगों का अध्ययन भी विशेष तरीके से कर लेना चाहिए। दोनों की कुंडली में मौजूद बुरे योगों को भी ध्यान में रख के उसका समाधान पहले ही निकाल लेना चाहिए। लग्न की स्थिति का पूरा अध्ययन जरूरी है। इसी के साथ चंद्र कुंडली, नवांश कुंडली आदि का अध्ययन भी जरूरी होता है। अतः किसी भी निष्कर्ष पर ऐसे ही नहीं पहुंच जाना चाहिए सिर्फ match making के पॉइंट्स को देखते हुए। अगर रिश्ता अच्छा है तो बारीकी से कुंडलियों का अध्ययन करवा लेना चाहिए। जहाँ चाह होती है वहाँ राह भी होती है। अतः सही सलाहकार को ढूंढ के उनसे उनसे परामर्श लेके ही जीवन में महत्वपूर्ण डिसीजंस लेने चाहिए।
ज्योतिष काफ़ी गूढ़ विषय होता है और इसमें बहुत सी बारीकियों को ध्यान में रखकर ही प्रेडिक्शंस किए जाते हैं। अतः विवाह से पहले match making जरूर करवाएं, परंतु सिर्फ पॉइंट्स को देख के निर्णय ना लें। कुंडली का जातक मेल और फीमेल दोनों की कुंडलियों का बारीकी से अध्ययन आवश्यक है। तो उम्मीद है आपको इस वीडियो में ये जानकारी प्राप्त हुई होगी कि विवाह से पहले kundli milan का महत्व क्या है और हमें कितनी बारीकी से कुंडलियों को देखना चाहिए अष्टकूट मिलान के समय। मिलते हैं इसी प्रकार अन्य वीडियोस में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।